हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? आप सभी का आज के वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो क्लास एट का जो आपका Balbharti का बुक है उसका यहाँ पे जो सेवेंथ वाला चैप्टर है dhupkiushmitchuvanseswadhya, इसका यहाँ पे जो कंप्लीट एक एक्सरसाइज है वो हम लोग लेके आ गए हैं। अगर आप इस एक्सरसाइज में देखते हो जो सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे आपको पूछा गया है कि सूचना के अनुसार कृतियां करो, तो सबसे पहला उसके अंदर क्वेश्चन है कि आपको रिक्त चौखट में सुयोग्य उत्तर लिखो। ओके, तो यहाँ पे आपको ये क्वेश्चन दिए गए हैं। अब तक आ, कई से उदासीन रहने वाली, ओके, सपनों से परेशान होने वाली, आज कदरदान होने वाली, फूलों में दिखाई देने वाला, तो यहाँ पे सभी के जो आंसर है यहाँ पे आपको प्रॉपर तरीके से लिख के दिए गए हैं। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि संजाल पूर्ण करो, वसंत ऋतु के आने से हुए परिवर्तन, तो आपको टी डायग्राम में बनाना है, यानी यहाँ पे आपको ये दिया रहेगा वसंत ऋतु से आने से परिवर्तन, यहाँ पे आपको ये पहला वाला लिखना है, यहाँ पे आपको दूसरा, ये आपका तीसरा बॉक्स और ये आपका चौथा। ओके, तो इस तरीके से आपको यहाँ पे जो चारों के चारों जो बॉक्स यहाँ पे आपको खाली दिख रहे हैं आपको वो सारे बॉक्सेस के अंदर जो आपको आंसर है वो आपको लिखने हैं। ओके, ये सारे आंसर है यहाँ पे आपको दिए गए हैं। उसके बाद यहाँ पे अगर आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हो जहाँ पे आपको पूछा गया है कि कविता की अंतिम दो पंक्तियों का सरल अर्थ लिखो, जिसमें यहाँ पे आपको जो कविता की जो आखिरी पंक्ति है वो यहाँ पे आपको लिख के हमने दिया है और साथ में उसका यहाँ पे जो अर्थ है वो भी यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहा है, जो प्रॉपर तरीके से हमने आपको लिख के दिया है। ओके, उसके बाद यहाँ पे अगर आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हो जहाँ पे आपको पूछा गया है कि जो बीत गई सो बात गई, इस संदर्भ में अपने विचार लिखो। ओके, यानी एक बार जो काम आपने कर दिया उसके बारे में आपको बार बार सोचने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। ओके, तो ये यहाँ पे आपको बहुत प्रॉपर तरीके से इसका जो अर्थ है इस मुहावरे का वो आपको यहाँ पे समझा के दिया है कि अगर आप इस मुहावरे को देखते हो कि उस समय के लिए किया जाता है जब कोई व्यक्ति पश्चाताप कर रहा है या पुरानी घटनाओं पर अधिक ध्यान दे रहा है, तो ऐसे समय पे कहा जाता है कि जो पहले बीत गई है उन सारी बातों पे अब अभी ध्यान देके कोई मतलब नहीं होने वाला है, वो सारी चीज़ें अभी जाके सही नहीं होने वाली है, तो आपको आगे फ्यूचर के बारे में आपको सोच के काम करना होगा, उसके लिए आपको मेहनत करनी होगी। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे आपको समझाने की कोशिश की गई है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे अगर आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जहाँ पे आपको पूछा गया है कि प्रकृति में निरंतर अनुशासन दिखाई देता है। ओके, चाहे वो ऋतु चक्र हो, आप देखते हो कि हर जो ऋतु है, चाहे ग्रीष्म ऋतु है, वर्षा ऋतु है या शीत ऋतु है, वो समय समय पर अपना जो चक्र है वो पूरा करती रहती है। सूर्योदय और सूर्यास्त, यानी सुबह के समय ही आपको सूर्योदय देखने के लिए मिलता है और शाम के समय ही आपको सूर्यास्त देखने के लिए मिलता है। इसमें आपको कोई जो चेंजेस है वो आपको देखने के लिए नहीं मिलता है।
पानी का साइकिल ये आपको भी एक बहुत ही पानी का जो साइकिल है यानी वर्षा ऋतु में जिस तरीके से वर्षा होती है वो वर्षा ऋतु में ही होती है। आपको और दूसरे सीजन में आपको ये जो बारिश से पानी है वो आपको देखने के लिए नहीं मिलता है, ओके। उसके बाद चाहे वन्य जीव चक्र हो, ग्रास और पौधों की उगाई तथा पूर्ण होने की प्रक्रिया हो, ये एक अनुशासन और एक प्रकृति के अनुसार ही ये सारी चीजें होती है, ओके। उसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट जो क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है कि निम्न शब्द शुद्ध करके लिखो। जैसे यहाँ पे आपको अलग-अलग शब्द दिए हैं, वो सारे शब्द यहाँ पे आपको शुद्ध करके लिखे गए हैं प्रॉपर तरीके से, आप चाहें तो यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया है कि छुट्टियों में आयोजित संसार संस्कार वर्ग के आयोजन के नाते आकर्षक विज्ञापन तैयार करो, ओके। तो आपको पता है कि एडवर्टाइजमेंट किस तरीके से आप तैयार करते हो, ये आपने बहुत बार सीखा भी होगा। हम एक एडवर्टाइजमेंट के लिए बहुत ही अच्छा से एक टेम्पलेट चूज करते हैं, ओके। ये टेम्पलेट को हम बहुत प्रॉपर तरीके से हम लोग क्या करते हैं, सजाते हैं, डिजाइन बनाते हैं, ओके। उसके ऊपर जो भी ऑफर होता है उस पैम्पलेट को वो हम लोग क्या करते हैं, स्टार मार्क में एक बाजू में लिखते हैं। उसके बाद उसका एक मेन हेडिंग होता है वो हम लोग डालते हैं। उसके बाद वहाँ लोकेशन क्या होती है वहाँ पे प्रॉपर उसकी जानकारी देते हैं, यहाँ पे कॉन्टैक्ट डिटेल देते हैं, ईमेल देते हैं, ओके। वो सारी चीज़ें यहाँ पे हम लोग देते हैं। तो उसी तरीके से अगर आप किसी संस्कार वर्ग के आयोजन का विज्ञापन अगर आप प्रकाशित करते हो तो किस तरीके से बताएगा कि अगर आप संस्कार के बारे में सीखते हो तो इससे आपके बच्चों में क्या-क्या अच्छा हो सकता है, क्या-क्या बच्चे सीख सकते हैं, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे आपको सिखाई जाती है और इसमें बताई जाती है विज्ञापन के द्वारा, ओके। उसके बाद यहाँ पे अगर आप नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन देखते हो, जहाँ पे आपको पूछा गया है कि ऋतुओं का वर्णन करते हुए उनके चित्र सहित जानकारी लिखो, ओके। सबसे पहला यहाँ पे आपको ये पता होना चाहिए कि भारत में टोटल छह ऋतुएं होती है, जिसमें आप देख सकते हैं पहला आपका वसंत ऋतु है, ओके, जिसमें आपको चारों तरफ हरियाली और फूलों के जो ये हैं फूल है वो आपको दिखाई देते हैं, ओके। तो यहाँ पे वसंत ऋतु के बारे में आपको पूरी जो जानकारी है वो यहाँ पे आपको दी गई है। उसके बाद यहाँ पे दूसरा है ग्रीष्म ऋतु, यह आप यहाँ पे दूसरा देख सकते हैं, जिसमें आप देख सकते हैं कि ग्रीष्म ऋतु में हमने ये जो एक पिक्चर है वो भी यहाँ पे लगाई है, ताकि आपको ग्रीष्म ऋतु के बारे में समझ में आ जाए अच्छे से प्रॉपर तरीके से, और उसके बारे में यहाँ पे आपको जो जानकारी है वो यहाँ पे आपको दी गई है, ओके। थर्ड यहाँ पे आपको दिया गया है वर्षा ऋतु। तो वर्षा ऋतु में यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वर्षा ऋतु में लोग किस तरीके से घर से छातों में, रेनकोट में निकलते हैं, तो ये यहाँ पे आपको दिया है फोटो के माध्यम से, और यहाँ पे आपको उसकी जो पूरी जानकारी है वो यहाँ पे आपको दी गई है, ओके। उसके बाद यहाँ पे आपको शरद ऋतु यानी जो ठंडी का मौसम होता है, ऑटम सीजन, तो उसके बारे में यहाँ पे आपको बताया गया है, ओके। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो शरद ऋतु है वो कौन से कौन से महीने में होता है, यहाँ पे मौसम किस तरीके से होता है, वो सारी चीजें यहाँ पे आपको बताई गई है, ओके।
नेक्स्ट यहाँ पे आपको दिया है हेमंत ऋतु, यानी जो पतझड़ का मौसम होता है, जिसको हम लोग यहाँ पे ऑटम सीजन बोलते हैं, ओके। और वो हमने ये किया विंटर सीजन होता है वो पहले वाला, फोर्थ वाला, ये आपका ऑटम सीजन होता है जिसमें आप नवंबर और दिसंबर के महीने में आपको ये देखने के लिए मिलता है, ओके। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नए साल का जो जश्न है वो आपको इसी सीजन में देखने के लिए मिलता है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे आपको पूरा जानकारी यहाँ पे मिलेगी। साथ में यहाँ पे आप फोटो भी एक प्रॉपर तरीके से आप देख सकते हैं, ओके। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट वाला जो सीजन है वो है शिशिर ऋतु, जो जनवरी और फरवरी के महीने में होता है। और इस ऋतु में आपको देखने के लिए मिलता है जो मौसम होता है वो बहुत ज़्यादा ठंडा होता है और इस मौसम में जो सर्दियाँ होती है वो अपने चरम पे होती है। और इसमें आपको होली का त्यौहार, आपको यहाँ पे खिचड़ी और पोंगल, ये सारे जो त्यौहार है वो आपको देखने के लिए मिलते हैं, ओके। तो इसके बारे में यहाँ पे आपको जो कंप्लीट जानकारी वो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रही है, ओके। तो इस तरीके से यहाँ पे ये जो पूरा एक स्वाध्याय है, एक्सरसाइज है, वो यहाँ पे खत्म होता है। अगर आपको इसके अंदर कुछ भी डाउट लगता है या फिर कुछ पूछना चाहते हो आप, तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हो। आप चाहो तो हमें इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पे भी आप हमें मैसेज कर सकते हो, ठीक है। और अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ आप वीडियो को आप लाइक कर लो, आप अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो को आप शेयर कर सकते हो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। थैंक यू सो मच आप सभी का। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you so much.